तो क्या हाल है और कैसे हो आप लोग। आज का ये वीडियो जो है वो एक लाइव ट्रेडिंग का भी है और टॉप टू डाउन एनालिसिस का भी रहेगा। लाइव ट्रेडिंग का मैंने यूएसडी जेपीवाई में ट्रेडिंग की थी गुरुवार को, ठीक है। तो उसका ये वीडियो है, मैं उस समय वो वीडियो नहीं बना पाया, तो मैंने सोचा कि इससे यही चीज़ बता करके आपको एनालिसिस करना सिखा दूँ और ठीक है। तो ये उसी के ऊपर है कि मैंने कैसे एनालिसिस किया था, क्या एनालिसिस किया था, कैसे एंट्री प्लान की थी, क्या क्या देखा था, क्या नहीं देखा था, ओके, सारी चीज़ें। तो ये जब मैंने एंट्री ली थी उस समय का स्क्रीनशॉट है, आपको दिखा देता हूँ मैं। देखो USD JPY ICT MMXM concept live trading का ये वीडियो है। Clean IRL ERL price run था उसमें, ठीक है। डेली डेली टाइम फ्रेम में clean IRL to ERL जो है प्राइस रन कर रहा था उसमें, ओके। फर्स्ट सेकंड था उसमें four hour and one hour HRL, four hour and one hour में high resistance liquidity run clear था, ओके। तीसरा था कि लंदन किल जोन में क्लासिक बाय डे जो था वो क्रिएट हुआ, ओके। और फोर्थ था फोर आवर की FVG clear and AMD। ये जो चार से पांच कंफर्मेशन क्लियर थे उसमें, ओके। ये रहा मैंने जो बाय किया था उसका स्क्रीनशॉट। मैं मेरे कितने कमाए कितने नहीं कमाए उसको नहीं बताऊंगा, ये देख लो बाईस दो दो हज़ार चौबीस को मैंने बाय किया था यूएसडी को, ओके। सॉरी या तो ये उसी का स्क्रीनशॉट है। यहाँ पर मैंने ये देखो टाइम देख लो, टाइम ये छः बज रहा है इस समय, मगर जब मैंने बाय किया था तो वो लंदन किल जोन ही था, लगभग तीन बजे के आसपास, थ्री ओ क्लॉक के आसपास मैंने बाय किया, ओके। तो चलो इसका रीज़न बता देता हूँ कि क्या क्या चीज़ें थी। ये उसके बाद जो घटित हुई घटना उसका स्क्रीनशॉट है, ये देख लो, USD JPY one hour chart, okay. यहाँ पर मैंने यही स्क्रीनशॉट है ये वाला, ओके। ये फाइव मिनट का है, ये वन आवर का है, ओके। तो ये यहाँ पर मैंने जो मार्केट ने उसके बाद बनाया वो है, इसके बाद जो मार्केट ने क्रिएट किया वो ये चीज़ है, ठीक है। तो ये यहाँ पर देख लो, उसके बाद में सारी चीज़ें आपको क्लियर बताता हूँ, ठीक है।
ये देख लो, डेली टाइम फ्रेम का चार्ट है, यूएसडी जेपी जेपीवाई का चार्ट है डेली टाइम फ्रेम का। यहाँ पर 2023 का ईयरली हाई रखा हुआ है, buy side liquidity, clean buy side liquidity ये रखा हुआ है। ओके, उसके बाद जो आप अगर ऑर्डर फ्लो देखोगे तो पॉजिटिव है order flow. Okay, daily FVG से अप जा रहा है मार्केट। ये है आपकी daily FVG IRL, IRL to ERL market run कर रहा है। ठीक है, तो आईआरएल टू ईआरएल की तरफ मार्केट चल रहा है। अब अपन को यहाँ पर पॉजिटिव एंट्री ही देखनी है। ओके, तो पॉजिटिव एंट्री ही देखनी है यहाँ पर, उसके लिए आप देख लो clear daily to ERL, IRL to ERL चल रहा है मार्केट। ओके, दिख रहा है क्लियर। अब आगे चलते हैं, ERL to IRL, sorry IRL to ERL देख लिया। उसके बाद आपको क्या चेक करना है, उसके बाद आपको MMXM model चेक करना है, मार्केट मेकर मॉडल चेक करना है, है ना। तो ये रहा आपका क्लियर ओरिजिनल कंसोलिडेशन और low resistance liquidity run. Clear, original consolidation मिल गया, लो रेजिस्टेंस लिक्विडिटी रन मिल गया। उसके बाद मार्केट ने यहाँ से उठने की कोशिश की, अप जाने की कोशिश की, मगर यहाँ पर मुझे कोई इतना अच्छा सेटअप दिखा नहीं यहाँ पर। ठीक है, मार्केट डाउन आया, उसके बाद ये एक क्लियर ऑर्डर ब्लॉक था, यहाँ से अप गया, मगर मेरे पास फिर भी अच्छी कंफर्मेशन नहीं थी। क्यों? क्योंकि ये जब गया उस समय कोई भी किल जोन ओपन नहीं था। ठीक है, तो ये यहाँ पर भी मैंने एंट्री प्लान नहीं की। वापस आया डाउन मार्केट, यहाँ पर देखोगे आप लिक्विडिटी वॉइड भी पड़ा हुआ है। जब मैंने लिक्विडिटी वॉइड आपको नहीं बताया है, लिक्विडिटी वॉइड बेसिकली ये होता है कि जब मार्केट में हाई लिक्विडिटी या हाई वॉलेटिलिटी आती है, ठीक है, जैसे एक तरफा एक बड़ा इम्बैलेंस जो है वो मार्केट क्रिएट करता है, उसी को बोलते हैं। जब मार्केट वहाँ पर आता है उस इम्बैलेंस को क्लियर करता है, उसी को बोलते हैं लिक्विडिटी वॉइड। इसके बारे में मैं कभी आगे बताऊंगा, इसको अभी आप रहने ही दो क्योंकि इतना खास टॉपिक है नहीं, बट यहाँ पर हो रहा था इसलिए मैंने बता दिया आपको। ओके, तो आगे चलते हैं। ये देखो, उसके बाद क्लियर फोर आवर में high resistance liquidity run, USD JPY का चार्ट फोर आवर क्लियर दिख रहा है आपको, four hour high resistance liquidity run. माफ करना ये गलती से ईआरएल डल गया मुझसे, लेकिन ये हुए high resistance HRLR है, high resistance liquidity run clear दिख रहा है आपको। यहाँ से मार्केट अप गया, ओके, आगे चलते हैं, वन आवर में आते हैं। मार्केट मेकर मॉडल देख लिया, हाई रेजिस्टेंस लिक्विडिटी रन और low resistance liquidity run clear, दो चीज़ कंफर्म हो गई, दो कंफर्मेशन हो गई। तीसरी कंफर्मेशन ये है अपने पास कि डेली एफवीजी से I R L to E R L run कर रहा है मार्केट, तीन कंफर्मेशन, ओके, ये वाली है ना। उसके बाद आपको क्लियरली यहाँ पर बाय साइड लिक्विडिटी दिखती होगी, ये एक बाय साइड लिक्विडिटी क्लियर यहाँ पर रखी हुई है, बाय साइड लिक्विडिटी क्लियर यहाँ पर रखी हुई है, और फाइनली आपका जो ई आर एल है यहाँ पर रखा हुआ है, है ना। आगे चलते हैं, फोर आवर में हाई रेजिस्टेंस लिक्विडिटी रन लेने के बाद मार्केट अप गया, क्लियर ऑर्डर ब्लॉक, मैंने ऑर्डर ब्लॉक के वीडियो बना रखे हैं, अगर आपने नहीं देखे तो उसमें मेरी कोई गलती नहीं है। Clear order block, order block में टैप किया, मार्केट अप गया, वापस आया, ये भी एक ऑर्डर ब्लॉक था, ये जो दो डाउन कैंडल दिख रही है ये भी एक ऑर्डर ब्लॉक था, यहीं पर टैप किया, वापस गया, लेकिन यहाँ पर नहीं लेना था। यहाँ पर क्यों नहीं लेना था, सॉरी इस जगह, इस जगह क्यों नहीं लेना था, एंट्री प्लान क्यों नहीं करनी थी, क्यों, क्योंकि यहाँ पर कोई भी किल जोन्स ओपन नहीं था। ओके, वापस आया मार्केट डाउन, ये आपका एक और ऑर्डर ब्लॉक पड़ा हुआ है, क्लियर ऑर्डर ब्लॉक में टैप किया, उसके बाद अप गया। आगे देखते हैं क्या हुआ, उसी ऑर्डर ब्लॉक के जगह पर क्लियर फोर आवर की एफवीजी, कितने कंफर्मेशन हो गए, चार कंफर्मेशन, है ना, चार कंफर्मेशन क्लियर हो गए आपकी फोर आवर की एफवीजी। मार्केट ने फोर आवर की एफवीजी में टैप किया, देन यहाँ से एक अच्छा रिएक्शन लिया, ठीक है। अब आते हैं वन आवर में वापस, वन आवर में वापस आए तो फोर, सॉरी वन आवर में वापस आए तो वन आवर में क्लियर आपको दिखता होगा high resistance liquidity run, plus यहाँ पर ऑर्डर ब्लॉक है, प्लस यहाँ पर फोर आवर की एफवीजी है। मैंने आपको ये तीनों चीज़ यहाँ पर क्लियर कर दी, ठीक है। अब यहाँ पर फोर आवर की हाई रेजिस्टेंस लिक्विडिटी रन से मार्केट वैसे भी रन कर रहा था, डेली टाइम फ्रेम की एफवीजी है, मार्केट मेकर मॉडल मैंने बता ही दिया है आपको। ओके, क्लियर सारी चीज़ें क्लियर दिख रही थी, क्यों, यहाँ पर हाई रेजिस्टेंस लिक्विडिटी रन हुआ, अप साइड में आपके पास क्लियर बाय साइड लिक्विडिटी पड़ी हुई है, मार्केट को बाय साइड की लिक्विडिटी ज़रूरत है, बाय साइड की लिक्विडिटी की, ओके, यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जब भी यहाँ पर हाई रेजिस्टेंस लिक्विडिटी रन हो गया वन आवर में, फोर आवर की एफवीजी मार्केट पहुँच गया। अब चलना है अपन को यहाँ पर पाँच मिनट में, और पाँच मिनट में जाने के बाद सबसे पहले देखना क्या है, टाइमिंग। यहाँ पर टाइमिंग क्या है, ठीक है। टाइमिंग देखोगे तो यहाँ पर नीचे देखो क्लियर टू ओ क्लॉक, ठीक है, दो बज रहे हैं। दो बजे मार्केट में क्या होता है, लंदन सेशन ओपन होता है, लंदन किल जोन ओपन होता है दो बजे। ओके, दो बजे मार्केट यहाँ पर आया, वो एक अच्छा अपसाइड रिएक्शन दिया है ना, अच्छा अपसाइड रिएक्शन दिया। बाकी यहाँ पर और आगे देखो एक्यूमुलेशन, मैनिपुलेशन, मार्केट ने यहाँ पर मैनिपुलेट किया लोगों को, मार्केट ने सबको यहाँ पर सेल करवाया, then upside distribution A M D. और यहाँ पर मैंने एक और चीज़ नहीं बताई है, जुड़ा स्विंग भी बन रहा था जो कि मैंने आपको नहीं बताया है, उसकी एक अलग सेपरेट वीडियो बनाऊंगा पहले मैं, और आपको पूरा जुड़ा स्विंग बता दूंगा, समझा दूंगा। उसके बाद आपको ये भी बता दूंगा कि जुड़ा स्विंग कैसे इस्तेमाल करना है। ओके, तो यहाँ पर क्लियर जुड़ा स्विंग भी बन रहा था, यहाँ पर लंदन की जोन भी चल रहा है, ठीक है। अब मैंने एंट्री प्लान कब की, कैसे की, ये देखो फाइव मिनट का चार्ट है, वही चार्ट है। यहाँ पर मार्केट ने पाँच मिनट में मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट दिया, उसके बाद क्लियर फाइव मिनट की एफवीजी मैंने मार्क कर रखी है। मैंने इस एफवीजी में एंट्री प्लान की लगभग लगभग कहीं पर यहाँ पर इस एफवीजी में, इस एफवीजी में मैंने एंट्री प्लान की। वापस आया मार्केट डाउन, ये फाइव मिनट का ऑर्डर ब्लॉक था, देन अप गया, ठीक है। उसके बाद ये वाली चीज़ें हुई, मैंने मेरा जो पार्शियली जो बुक है वो इस फर्स्ट बाय साइड लिक्विडिटी पर पार्शियली बुक कर लिया मैंने। उसके बाद वापस मार्केट डाउन आया, अप गया, एक और लिक्विडिटी उठाई मार्केट ने, उसके बाद मार्केट बहुत अच्छे से गिर गया। लेकिन मैंने फिर भी मेरी जो फाइनल क्वांटिटी है वो नहीं निकाली। फाइनल क्वांटिटी मैंने लगभग इसी जगह पर निकाली थी, फाइनल क्वांटिटी भी इस जगह पर, किस जगह पर मैं आपको क्लियरली बता देता हूँ किस जगह पर निकाली थी, एक मिनट, हाँ अरे यार ये इस जगह पर निकाली मैंने फाइनल क्वांटिटी, इस जगह पर, इस जगह पर, ये जो मेरा सर्कल जो घूम रहा है ना, इस जगह पर मैंने फाइनल क्वांटिटी निकाली। यहाँ पर नहीं निकाल पाया मैं, क्योंकि मेरा यकीन था कि ये आज ही जो है ई आर एल जो है वो उठा लेगा, इसलिए मैंने यहाँ पर फाइनल क्वांटिटी नहीं निकाली और डाउन आ गया मार्केट। उधर मार्केट फिर फ्राइडे आ गया और फ्राइडे के रात में बंद होना है मार्केट को, इसलिए मैंने फाइनल क्वांटिटी यहाँ पर निकाली। तो इसमें मेरा जो बना था वो बना था वन बाय थ्री, जो मैंने पार्शियली निकाला था वो निकाला था वन बाय थ्री का, और जो फाइनल क्वांटिटी निकाली थी वो निकाली थी मैंने वन बाय टू में, ठीक है। तो मैंने सारा जो कुछ है इसका वो क्लियरली आपको समझा दिया है, एंट्री लेने के रीज़न से, और कितना एस एल, एस एल का नहीं बताया मैंने, एस एल का भी चलो मैं बता देता हूँ। एस एल इसके नीचे ये मैंने मैंने जो एंट्री ली थी, एंट्री प्राइस थी मेरी one five zero dot two one three पर मेरी एंट्री थी, ओके। और मेरा एस एल था one five zero point zero double four पर मेरा एस एल था। लगभग लगभग ये मेरा एस एल था अट्ठारह उन्नीस पिप का, ठीक है। तो ये मेरा एस एल था। मैंने सारी चीज़ें एस एल से लेकर के एंट्री तक की बता दी है, कैसे मैंने एंट्री ली, कहाँ मैंने पार्शियली बुक किया। पार्शियली बुक करना बहुत ज़रूरी है। क्या पार्शियली जो है वो बुक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप पार्शियली बुक नहीं कर रहे हो तो चांस है कि आप गलती कर रहे हो, ठीक है। और मार्केट में सफल होने के लिए पूरा एक प्रोसेस होना चाहिए और पूरा एक आपके पास एक स्ट्रैटेजी होनी चाहिए रूल बेस्ड, इस टाइप से। और मैं पूरी तरह को तरह से कोशिश कर रहा हूँ कि आपको एक रूल बेस्ड स्ट्रेटेजी सिखाऊं। मैंने पूरी सिखा दी, जो मैंने सिखाया है उसी बेस से मैंने एंट्री भी ले रहा हूँ और आपको दिखा भी रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि मैंने कुछ और सिखाया और मैं कुछ और कर रहा हूँ। मैंने जो जो सिखाया है उसी के उसी से मैं भी करता हूँ और उसी सिस्टम से उसी मेथड से कर रहा हूँ, है ना। तो आपको ज़रूरत है अभी साइकोलॉजी सुधारने की और मेहनत करने की। बिना मेहनत के कुछ नहीं होगा। आपने सोच लिया कि मेरे वीडियो एक एक बार देख लिए और आप पूरी तरह सीख गए, आप पूरी तरह गलत हो। आपको उस चीज़ पर मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। एक बार में कोई सी भी चीज़ समझ नहीं आती है। और बाकी मैं बैठा ही हूँ, मैं मेहनत कर ही रहा हूँ आपके पीछे सिखाने के लिए। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना एंड फाइनली टेक केयर, ठीक है। संभल के रहना।